गुजरात के दूसरे चरण की वोटिंग शुरू हो गई है और तमाम राजनितिक दिगज वोट डालने के लिए मतदाता केंद्र पहुँच रहे हैं और इस बीच बीजेपी के चाणक्य कही जाने वाले और पार्टी अध्यक्ष अमिज शाह भी वोट डालने नारनपूरा पहुचे तस्वीरों में आप साफ देख सकते हैं कि एक और जहाँ पुलिस के जवान तैनात हैं तो वही लाल कोट और सफेद पैंट पैंडे बैंड बाजे वाले भी मौझूद हैं ये देखी अमिज शाह के आते ही लोगों की भीड उमड जाती हैं मता तक केंडर से बाहर आते ही ना सिर्फ अमिज शाह विक्टरी का इशारा करते हैं बलकि गुजराद के वोटरों से अपील भी करते हैं कि सूबे के विकास के लिए वोट डालने के लिए बाहर निकले वैसे 14 जिलों की 93 सीटों पर वोट डाले जा रहे हैं और इस चुनावी अखाडे में 851 उमिद्वार उत्रे हैं वैसा मिल शाह के पार्टी अध्यक्ष बनने के बाद ग्रहनगर में उनका ये पहला चुनाव है ऐसे में ये देखना दिल्चस्प होगा कि बीजेपे के चानक क्या गुजरात में पार्टी को जीत दिला पाएंगे या नहीं एनमेफ नियूस की रिपोर्ट